नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों अगर आपने मेरे बताए अनुसार लगातार कुछ दिनों तक इन चीजों का सैवन कर लिया ने तो आपकी बोडी में इतने जवरदस्त और भैतरिन फाइदे देखने को मिलेंगे कि कभी आपने सोचा भी नहीं होगा actually होता कै है दोस्तों कि जो लोग साम को घर लोडते है हारे ठके वो उनको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है कमजोरी महसूस होती है या पिर जो अपने सरीर से दुबले पतले लोग है जो अपने वजन को भढ़ाना चाते है जिनकी बोडी में बिल्कुल प्रोब्लम्स होती है, जैसे कि उनका पावर कम हो जाना, उनमें इस्टेमिना कम हो जाना, वो सभी लोग भी इसका आसानी से सैवन कर सकते हैं, दोस्तों बस आप इस वीडियो की एक एक बात को ध्यान से सुने, साथ इस वीडियो को अंततक जरूर देखें, अगर दोस्तों आ आपको यह जानकरी जरासी भी पसंद आई तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कर दीजिएगा साथ इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके सामने लगे बैल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि इसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों आपको मोर्निंग के समय में एक मुटी चना लेना है एक मुटी आपको साबुत मुम के डाने लेने है साथ या आपको 20-25 मुम फली के डाने लेने है चार से पांच की संक्या में आपको बाद कर देना है यानि कि उसे मूँ को Bन्द कर देना है और फिर आप इने रात बर ऐसे ही छोड़ दे रात बर के बाद में आप मोर्निंग में उठोगे तो आप देखोगे अगली मॉर्निंग को कि जो भी अपने इसमें बांदा था जो कि एक मूंग फली और बादाम को छोड़ करके जो चैना और जो मूंग है वो अंकूरित हो चुके होंगे अगर आप इनका लगातर कुछ दिनों तक सैवन करते हैं चना, मूंग, बादाम और साथी मूंग फली के दानों का तो आपकी बोडी में बहुती जबर्दस फायदे देखने को मिलेंगे जो लोग बार-बार ठक जाते हैं थोड़ा सा भी काम नहीं कर पाते जिनके हाथ पैर जोड़ो में कमर में पीठ में दर्द की प्रोब्लम हमेशा बनी रहती है जिनकी हडियां कमजोर हो चुकी है जिन लोगों का इस्टेमिना बिल्कुल डाउन हो चुक है थोड़ा सा भी क नहीं कर पाते दिल लोगों का immunity system बिल्कुल डाउन हो चुका है जो बार-बार बिमार पर जाते हैं चाहिसे मोसम बदलता हुआ हो या फिर कैसा भी हो लेकिन वो जल्दी से बिमार पर जाते हैं क्योंकि उनमें बिल्कुल भी immunity power नहीं रह पाता ऐसे लोगों के लिए इन सब च चीजों का सुबह-सुबह नाश्ते के रोप में आपको 7 कर लेना है इसके बाद में दोस्ता आपको लगबग आदे से 1 गंटे के बाद में एक गिलास आपको दूद का 7 भी करना है जिससे क्या हो गएगी जो आपकी बोडी में केलसिम की कमी है वो भी धीरे-धीरे दूर हो जिससे कि जो आपकी हडिया है वो भी मजबूत होगी साथ ही साथ जो आपके हाथ पर जोड़ो में कमर में पीठ में दर्थ की प्रोबलम होती है वो भी धूर होने लेगी अगर आपके भी बाल सपेद होते जा रहे या फिर आपका चेहरा बिलकुट डल हो चुका है बुड बनने लगेगा साथ या आपका पावर भी बनने लगेगा दो तो उम्मीद करता हूं जानकारी पसंद आईए वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद